घर बैठे बहुत ही मिनिममम फीज के साथ सीख सकते हैं आप पूरा संगीत डाउनलोड कीजी अभी संगीत धरा SPW आप पंडेत अवद किशोर पंडेजी द्वारा वहां पर संगीत सीखिए Android, iOS और Dextop पर हम बात कर रहे थे शब्दों की गती पर है ना इस पर हम बात कर रहे थे कि मैंने कहा कि ऐसा मैंने क्या बहुत लोग कहते हैं कि हिंदी हो या उर्दू हो उसे शुद्ध जब हम बोलते हैं तो हमें थोड़ा धीमा धीमा बोलना पड़ता है जल्दी नहीं बोल सकते हैं जल्द बोला, शुद्ध है एक दम, तलुक, तलुक, ऐसे नहीं बोलूँगा, ऐसे बोलूँगा तो वो स्पष्ट नहीं होगा, तो ये एक इशु रहता है इस भाषा के साथ, इन दौनों भाषाओं के साथ, अब देखिए मैं दुवारा भाषा से संगीत पर ही आऊंगा, है ना, म फिर मैं आता हूं, संगीत पर कैसे, यही चीज़ संगीत में कैसे अपलाई होती है, और फिर बाकी जगह कहां कैसे अपलाई करनी ही, वो आप खुद भी कर सकते हो, आप कंसेप्ट समझो, फिर एक्जाम्लस खोद के बना लो, कि हाँ यहां यहां भी यह चीज़ अपलाई ह तो मुझे दीमे दीमे बोलनी पड़ेगी, जैसे कि मैंने इनको एक्जाम्पल दिया था, अटल विहारी भाजपई साब का, बड़ा धीरे धीरे बोलते थे वो, उनके भाशान सुनो तो वो इत्मिनान बहुत सुकून बहुत तसल्ली है, जल्दबाजी चपड़ चपड़ सुनिए आप, स्पष्ट हिंदी बोलते हैं, भली वो तेज, बहुत तेज बोलेंगे, लेकिन स्पष्ट हिंदी बोलेंगे, अच्छे-च्छे कवी आप उठाइए, जिनका आप वाचन सुनिए, वो जब रेसिटेशन करते हैं कविताओं को तो ऐसी वीररस की कविताएं, वो तो ढीले से पढ़नी सकते हैं, उनको जोश से तेज पढ़ना पड़ेगा, लेकिन तब भी उनका उच्छारन साफ रहता है, तो वो एक अलग अभ्यास की बात है, तब जाके आप शुद्धता में भी तेजी ला सकते हैं, लेकिन अगर आसानी से आपको सिर्फ तेजी नहीं होता है, तो उसमें वो चीजें छूट जाती हैं, अगर मैंने आपको एक लाइन अभी गवाई, गाने को बोला कि, अब ये लाइन इसकी बजाए इतना जल्दी आप बोलें कि यार ये लाइन में, तो वो बारीखियां रह गई जो मैं देना चाह रहा था, है ना, बा आपाई जब मैंने गती धीमी रखी, तब मैं वो चोटी-चोटी की, यहां मैंने एक हरकत रह ली थी, वहां एक मुर्की थी, तब आप उसको ग्रैस्प कर पाएंगे, तो डिटेल्स करने के लिए स्लो करना पड़ता है, ना, जैसे वो उनको भी अभी समस्य आ रहे थी, उ और ये का, तो स्पष्टता के लिए गती धीमी करनी पड़ी के नी, है ना, उसके बाद धीरे-धीरे जब वो स्पष्ट होगे, आप क्लियर होगे, आपको भी समझ आ गया, अब उसमें गती बना लो आप, एकदम से सारे गमप अधनी सा फास्ट-फास्ट लेने लग जाओ लेकिन वही कोई एक लाइन गानी थी, वो आपने तुरंद गा दी, क्योंकि वहाँ उपर-उपर से निकल गए लग गया कि सुर लग गए, पर वो लगे नहीं एक्जाक्ली, उसको अगर आप स्लो लेने जाओ, बारीकियां डिटेल में उतारोगे, तो मालूम चलेगा, आ का सुर ऐसे आएगा, या इस शब्द को इस तरह से बोलना पड़ेगा, लेकिन जैसे आपने फॉर्स टाइम में सुनके बोला, तो आपने गादी आपको लगा कि हाँ ये लाइन तो सेम है, पर सेम नहीं है, कोई तस्वीर किसी इंसान ने बनाई, उस तस्वीर को देखक का फर्क पड़ जाता है, क्योंकि आपने जल्दी जल्दी से उपरी उपरी तौर पे देख लिया, तो ये क्या हुआ, सुपूर्ती में, तेजी में अशुद्धा आ जाती है, भाशा में भी यह होता है, इसी वज़े से हमारा उच्चारण आज घलत है, क्योंकि हम बोलता ह कि मैं कहीं जा रहा हूं, तो मैंने क्या बोला, जा रहा हूं, जा रहा हूं कोई शब्द है क्या, कोई शब्द नहीं है, जा रहा हूं, या मैंने बोला मेरा नाम निशाद है, तो क्या बोला, निशाद है, निशाद है क्या होता है, मेरा नाम निशाद है, तो गती धीमी कर स्पश्टता नहीं आएगी ये तो हो गई भाशा की बात अब यही चीज संगीत में भी लागू होती है राग है राग का अपना एक चलन होता है उसमें एक प्रक्रती है उसकी उसका नेचर है जैसे कि भैरव गंभीर राग है उसमें मैंने बताया ने कि कैसे रिशब और पर अंदोलान आता है वहां गमक आती है महल किसी मीड है गमारे गमारे रेसा धार्दा नीनिसा सार्दा आर्दा पामा परमागा गमारे रे गमाबाधा रापा गमारे रेसा ये उसका नेचर है ये गंभीरता है ये कब आप आईगी जब इसमें आप दुरुपद या बड़ा ख्याल गाऊगे यानि विलंबित यानि कम ले भैरव को जैसे ही दुरुत में गाया तो वो सपाट हो जाएगी समझ रहे हूं? रे और धहका अंदुलन खत्म अंदुलन खत्म क्यों? क्योंकि अंदुलन की स्पेस ही नहीं है वापे अंदुलन को स्पेस चाहिए न वही रे को अगर मैं बार-बार ऐसे मीर्ड के साथ लगा रहा हूँ तो टाइम चाहिए न उसके लिए तो वो दृतले में नहीं मिलता है इसलिए जो अच्छे कलाकार हैं जो गहरे कलाकार हैं वो बहुत शास्त्री संगीत को नियम से जानते हैं नियम से गाते हैं वो दृत चीजे नहीं गाते हैं क्योंकि उन्हें मालूम है कि दृत में चलन खत्म हो जाएगा दरबारी के मैंने एक्जामपल दिया दरबारी वक्र राग है वक्र यानि टेड़ी यानि उसके सुर्ष अपाट नहीं है है ना कैसे साधानी रे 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 सारे पागा मारे है ना गंधार कैसे लगा आप देख रहे हैं गर जूला वहाँ पे अलका सा जूला ना रे पागा मारे रे रे सारे पागा मारे साधानी रे liftsा साधा धने पा मामाबादादानेपा माबनी माबदादानीरसरफगा मारेसा माबदानेपा माबने माबदादाने माबदाने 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 माबदा होते हैं, या शाडव-शाडव है, और ओर आवडव है, इसकी वक्र समपून है, यह रागई ही वक्र है, टेड़े ही सुर् लगते हैं इसमें, टेड़े यानि एक सुर्ष दूसरे को छोड के लगेगा, गशिधा नहीं लगता इसमें अगर परसे सा पर आना है तो ये वक्र राग है अब क्या होता है ये भी घंबीर परकरती की राग है इसमें बड़े ख्याल गाये जाते हैं विलंबित चीजें गाई जाती है जैसे ही ये राग का ख्याल आपने दृत कर दिया और इसमें विस्तार करने गए तो गुंजाईश ही नहीं है कि ये सारी चीज़ें आप आएंगी मीड नहीं आप आएगी गमक नहीं आप आएगी सिर्फ सपाट चीज़ें आएगी है ना अब जैसे ये इसका ख्याल है तो आप इसकी ले देख रहे हैं इसकी ले एक दो तीन चार पांच है ये नहीं है ये तो फिर भी बैने तोड़ा आपको तेज़ गाए वढ़ना इसकी ले ये ले जा रहे है तीन ताले अब ये विलंबित नहीं है ये दृत नहीं है इसे कहते हैं मध्य विलंबित ले ये एक नई प्रकार के लिए आपके सामने आज है ये ना विलंबित है ना मध्य है ये मध्ध विलंबित है, जो विलंबित और मध्ध के बीच में है, ये वो ले है ये मेरे गुरुजी का खयाल है तो अब यही अगर खयाल में खत्म हो जाती है यहाँ, राग का चलन था आहत मन कर गए है ना, कर वो जो मुर्कियां थी, जो गमक थी उसकी जो आंदोलन था उसका वो खत्म हो गया अब इसमें जब ताने जाएंगी तो ऐसी लेनी पड़ेंगी जबकि ये चलन नहीं था मबदाने पमापरे निजादाने मापने मबगा मारे सा आहत मन कर धानी रे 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 सार बगा मारे सार निजा आहत इस राग का विस्तार ही ऐसा है इस राग के विस्तार की लए ही ये है इस राग को आप ऐसा नहीं कि दृत में खीच लोगे और फिर इसका विस्तार करोगे मुम्किन नहीं है तो ऐसा क्या हुआ क्योंकि विस्तार अशुद्ध हो जाएगा अगर दृत में किया तो यह वही बात है, जैसे ही तेजी बढ़ाते हो, अशुद्धता हो जाती है, इसलिए यह चीज संगीत में भी होती है कि कोई भी चीज करनी है तो वो इत्मिनान और विलंबित से होगी, तो वो शुद्ध रहेगी, वरना अशुद्ध हो जाएगी, साफ बात है यह, अब त बहरव ही चल रही है, पर कुछ रागों के तब भी लिमिट होते हैं, यह कोई क्राइटेरिया निश्चित नहीं है कि हर राग को विलंबित से शुरू करके दुरुत में खत्म किया जाए, ऐसा कुछ नहीं होता है, रागों के अपनी प्रकृति होती है, राग सब तक राग है, यानि खरज और मद्ध में जाधा रहेगी, बनिस्बत की उपर, पूरिया है, पूरिया कल्यान है, जौनपूरी है, या सोहनी है, यह कुछ राग हैं जो उतरांग प्रधान है, उतरांग मतलब उतर अंग, यानि आपका दूसरा सब्तक ये, मद्ध के उपर वाला कोई से भी scale से गाल हो आप ऐसा नहीं कि यह पहली गाली से बता रहो कोई से भी scale में यह राग का चलन निश्चित है सब तक प्रधान है जैसे सब तक according उसी तरह से lay according भी होता है भैरवी में बड़े ख्याल नहीं गवते हैं भैरवी चंचल प्रकरती की राग है काफी खमाज यह ठुमरी अंग की रागें है इसमें विलंबे चीज़ें नहीं गई जाती है यह गवती ही चंचलता से है क्योंकि इनका चलन ही उस लए में है आप इनको धीमे गाने जाओगे खिलेगी नहीं रागी नहीं खिलेगी आप खड़ा ही नहीं कर सकते राग खड़ा करना जैस क्यों गंपीर है मीन का प्रयोग है गमक का प्रयोग है तो मीन गमक आप सोची ना दुरतलय में कैसे आईगी तो अशुद्धता आ जाती है वहाँ इसलिए तो ठुमरी कहलो या घजलें कहलो इन्हें अशुद्ध ही तो मानते हैं शुद्ध थोड़ी है यह इंप्योरी तो नहीं गाया एक दो तिन चांप छे असान था प्रया गें न थीन अक दिन न ऐसे नहींगाया उन्हों उसको है ना कुब कुंळा के ऐं अधर गई बात शनास फेर यह कोभे कु दढ कर दित्ट त्तत धित धिं धिन एक दो तीन चार पांच छे श्याष शाण तार एक दो यह लए पकड़ी उनोंने इस लए में शुरू किया और वो तो और इत्मिनान से भी गाता है मैं जल्दी बता रहा हूँ आपको फिर भी है ना उस समय जब मैं महदी साब की कुछ-कुछ गजले मैंने सुनाई तो वो सारी लगभग-लगभग इसी लए में थी जो इत्मिनान की थ अब बात आती है ओडियन्स टेस्ट पर कि आप तो ओडियन्स के लिए ये सारी चीज़ने गारे उपर उनको नहीं पसंद आ रही है तो मैंने आपको पहले ही कहा था किसी भी चीज की प्रशंसा या निंदा दोनों ही चीज़ने करने के लिए समझ आप में होनी चाहिए कोई भी चीज़ आपको पसंद आ रही है या उसकी निंदा आप कर रहे है या नहीं ना पसंद आ रही है वो कौन डिसाइड करता है वो आपकी समझ डिसाइड करती है हमें ये चीज़ अच्छी लग रही है हमारी समझ से अच्छी लग रही है हो हो सकता है वो अच्छी नह ही है क्योंकि हम उतनी ही समझ से उस चीज को देख रहे हैं है ना तो अगर उस उन टाइप की इस टाइप की घजलों में या इस टाइप की चीजों में हम बोर हो रहे हैं इसका मतलब अभी हम कमी है हम में कमी है इसलिए हम समझ नहीं पा रहे हैं है ना और हमें तेज वाली ची है आपको उतना ही अच्छा लगेगा आप अपनी समझ बढ़ाई है आपका रुजहान बदल जाएगा मैंने बोला ना म्यूजिक टेस्ट कैसे बदलता है आपकी समझ नुसार उसको गहरा कीजिए डीटेल सीखिए बारीकियां सीखिए तो बारीकियां नजर आएंगी ना बारीकियां सीखिए नहीं तो नजर कैसे आएंगी और सामने वाले को अप्रिशेट कैसे करोगे मैं कितनी ही अच्छी गाईकी कर लूँ मेरी गाईकी में बहुत सारी बारीकियां हूँ पर आपके लिए तो गुडगोबर है कालाक्षर भेंस बराबर कालाक्षर भेंस बराबर क्यों कहा जाता है उस कहवत का यही मतलब है कि मैंने तो बहुत अच्छी राइटिंग में बहुत अच्छा कुछ खुबसूरत सा लिखा है आप तो बोलोगे रहे वा क्या आप यह बड़ी खुबसूरत राइटिंग है लेकिन कोई जो साक्षर नहीं है यानि जो पढ़ा लिखा नहीं है अनपढ़ा आदमी है उसके लिए तो वो कालाक्षर भेंस बराबर नहीं कि क्या है यह रगीटे मार रखें उसके लिए कैलिग्राफी रगीटाई तो हुआ अगर मैं कैलिग्राफी में लिखता हूं नॉर्मल भी इंग्लिश में नहीं कैलिग्राफिक वे में एकडम सजा सजा के एक खशर बना रहता हूं तो उसको अप्रिशेट करने के लिए भी समझ होनी चाहिए और निंदा करने के लिए भी उसमें कमिया भी आप तभी निकाल सकते हो जब आपको मालूम है की कैलिग्राफी क्या होती है वरना क्या कमिया निकालोगे तो वो चीज़ है अपनी समझ आप डेवलप कीजिए तो समझ डेवलप होती ही, जब इत्मिनान की चीज़ें आपको तभी शुद्ध था, तभी तो हर किसी को हज़म नहीं होती, गी हज़म होता है क्या कुत्तों को, यह कहवत क्यों बनाई, इसलिए तो बनाई, क्यों कुत्ते को समझ ही ना उस चीज़ की, ना उसकी बॉड़ी क तसली में ही है, समझ रहे हैं, तसली से करेंगे तो इत्मिनान आएगा, मज़ा आएगा, आनन्द आएगा, एक एक चीज़ नज़र आएगी, जब नए-नए संगीत में आते हैं तो छोटा ख्याल गाना बड़ा पसंद है, तान लेना बड़ा आनन्द आता है, या गला चल बड़ा आनन्द आता है, दीमे-दीमे जब जैसे-जैसे संगीत सीखते हैं न, विलंबित ख्याल गाने में आनन्द आता है, और आलाप लेने में आनन्द आता है, राग खिलाने में मज़ा आता है, एक घंटे तक वही चीज़ खिंच रही, अभी तो अकसा नहीं लगाए डेड़ सब तक ही खिंचा है, अभी तक उपर का सानी लगाए, तब मज़ा आता है, जब आप प्रॉपर क्लासिकल गाई की सुनते हैं, तरसा-तरसा के वो आलाप लेते हैं, इतनी आसानी से सानी लगाते हैं, फिर जब वो सा लगता है न, तो वाह निकलती है दिल से, क्या रहे है यार, क्यों क्योंकि आप इंतजार कर रहे थे कि, वो नीता काके वापिस आजाएंगे नीचे, वो दहत वापिस आजाएंगे, जाएंगे न, सानी लगाएंगे भी, घूम रहे हैं उसके आसपासी, इसलिए कहा जाता है एक राग में, शडज और पंचम, ये दो ऐस पंच सकते हैं, और हो सकता है कुछ को मजा भी आजाएंगे, ये न, बहुतों को आजाएगा, तो जो जिन जिन को मजा आ रहा आप ये समझ लेजी कि, उनकी समझ संकुचत है, उतनी ही है, इसलिए मजा आ गया उन्हें, वरना अगर सच्ची समझ होती तो उनको इतने में न चोटे खैल गाये जाते हैं, तो ये कुछ बाते हैं, थसलिए रखी अपनी गाईकी में, तो समझ अच्छी इंप्रूव होगी, ठीक है?